गॉसिप क्वीन ना आज सुबह से इतनी खुश थी कि आज सुबह नौ से दस रामायण देखने वाले हैं, लेकिन लोग रामायण पर भी कमेंट करने से बाज नहीं आते। आज सुबह प्रकाश जावड़ेकर ने ट्वीट किया था कि मैं तो रामायण देख रहा हूँ और आप? इस पर फराह अली खान ने उन पर निशाना साध दिया। फराह अली खान ने लिखा, मैं आपको घर पर आराम से बैठा हुआ देख रही हूँ, जबकि कई प्रवासी श्रमिक भोजन और पानी के बिना मीलों की यात्रा करते हुए अपने गांवों की ओर चल रहे हैं। फराह खान अली ने इस तरह प्रकाश जावड़ेकर पर निशाना साधा। गॉसिप क्वीन ये सोच में पड़ी है कि ऋषि कपूर ऐसा क्यों कोई कमेंट करते हैं जिस पर ट्रोल हो जाते हैं। कोरोना वायरस को लेकर लगभग सभी बॉलीवुड कलाकार सोशल मीडिया पर एक्टिव नजर आ रहे हैं। हाल ही में इस मुद्दे को लेकर बॉलीवुड के दिग्गज एक्टर ऋषि कपूर ने ट्वीट किया। अपने ट्वीट में ऋषि कपूर ने कहा कि हमें आपातकाल घोषित कर देना चाहिए, देखिए देश में चारों तरफ क्या हो रहा है। इसके आगे ऋषि कपूर ने अपने ट्वीट में लिखा कि स्थिति को काबू में लाने का इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। एक्टर ऋषि कपूर अपने इस ट्वीट को लेकर अब सोशल मीडिया पर खूब ट्रोल हो रहे हैं। लोग उनके विचार के साथ नहीं आ रहे हैं और लगातार उनके विचारों पर उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। गॉसिप क्वीन आज कृति खरबंदा का Instagram देख रही थी, तभी पता चला कि पुलकित सम्राट के साथ वे काफी टाइम बिता रही है। पुलकित और कृति साथ में काफी शानदार बॉन्डिंग शेयर करते हैं। दोनों सितारे अपने रिलेशनशिप को लेकर काफी ओपन भी रहते हैं। कई ऐसे रिपोर्ट्स चल रही थी कि कपल जल्द ही शादी कर सकते हैं, मगर इस पर कृति की प्रतिक्रिया आ गई है। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि क्वारंटाइन में वे और पुलकित कैसे टाइम पास कर रहे हैं। पुलकित सम्राट से अपनी शादी की अफवाहों के बारे में बात करते हुए कृति ने कहा, अभी हमारा शादी का कोई इरादा नहीं है। मेरे ख्याल से मैं और पुलकित दोनों का ही शादी करने का कोई भी इरादा नहीं है। हम सिर्फ हर आने वाले एक दिन के बारे में सोचते हैं, इससे ज्यादा हमने अभी कुछ नहीं सोचा। ना तो मैं अभी शादी के लिए तैयार हूँ, अभी मैं इसके लिए कुछ साल सोचूंगी। और अभी पुलकित तो बच्चा है। लो भाई, जिसके साथ टाइम स्पेंड कर रही है, जिसके साथ क्वारंटाइन टाइम बता रही है, उन्हें अब बच्चा कह दिया। अब पुलकित का इस पर क्या रिएक्शन आएगा भाई? पुलकित इतनी सारी फिल्में कर चुके हैं और यहाँ कृति ने उन्हें बच्चा बता दिया। गॉसिप क्वीन भी दो तीन दिनों से ये देख रही है कि बाहर निकलने पर पुलिस वाले खूब डंडे मार रहे हैं। अब ऐसे में रीचा चड्ढा उन पुलिस वालों पर भड़क गई है और उन्होंने Twitter पर एक ट्वीट किया है और सीधे पुलिस वालों पर निशाना साधा है। रीचा चड्ढा ने ट्वीट किया, वायरस से मौत को रोकने के लिए लोगों को पीटने के पीछे तर्क क्या है। रीचा चड्ढा ने इस तरह अपने ट्वीट में लोगों को पीटने पर पुलिस पर निशाना साधा और यह सवाल उठाया। रीचा चड्ढा अपनी बेबाकी के लिए जानी जाती है। सभी समसामयिक मुद्दों पर वो खुलकर अपनी राय पेश भी करती है।
अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।